Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं अलका आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
शिमला मिर्च की टेस्टी टेस्टी भरवा सब्जी बनाने के लिए हमने शिमला मिर्च की टोपी हटाकर इसके सारे बीज भी हटा दिए हैं। तो इसी तरीके से हमें शिमला मिर्च को काट लेना है। स्टफिंग के लिए हमने लिया है दो प्याज एकदम बारीक काट करके ग्रेट की हुई शिमला मिर्च, एक शिमला मिर्च को हमने ग्रेट करके लिया है, दो टमाटर एकदम बारीक काट करके और एक गाजर को हमने ग्रेट करके लिया है। और एकदम बढ़िया सा टेस्ट बने इस सब्जी का, इसके लिए हमने आधी कटोरी पनीर इसको भी ग्रेट करके लिया है और चार चम्मच के करीब हमने भुना हुआ बेसन लिया है। कढ़ाई में तेल गरम करेंगे, इसमें हम अजवाइन का तड़का लगाएंगे, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है तो अजवाइन का तड़का ज़रूर लगाएं। अजवाइन सुनहरी हो जाए तब हम इसमें बारीक कटी हुई प्याज डाल देंगे और इसे भी हल्का सा सॉफ्ट कर लेंगे। इसे बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, जैसे ही सॉफ्ट हो जाए इसमें हम गाजर, शिमला मिर्च और टमाटर डाल देंगे। सारी सब्जियों को हल्का सा भून लेंगे और इसमें अब हम डालेंगे बारीक कटी हुई लहसुन। ये लहसुन ऐसे बारीक काट करके डालें, बहुत ही अच्छा टेस्ट बनता है। साथ ही सारे मसाले डाल देंगे। एक चम्मच हमने धनिया पाउडर लिया है, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच हमने देगी मिर्च लिया है। सारे मसालों को डालेंगे और इसे अच्छे से भून लेंगे। मसाले अच्छे से भून जाए तब हम इसमें पनीर डाल देंगे और पनीर को भी हमें अच्छे से मिलाते हुए भून लेना है। गैस के फ्लेम को लो रखेंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे। सब्जियां अच्छे से भून गई हैं, मसालों में अच्छी खुशबू आ रही है। अब हम इसमें डालेंगे ग्रेट की हुई पनीर और इसे भी मिलाते हुए अच्छे से भून लेना है। एक मिनट इसे हम और भून लेते हैं। ये सब्जी अच्छे से भुन जाए तब इसमें हम बेसन डालेंगे और बेसन को हमें गैस बंद करके डालना है क्योंकि ये बेसन भुना हुआ है तो गैस को बंद कर दें तब ये बेसन को डालें और अच्छे से मिला दें। इसमें डालेंगे खट्टेपन के लिए और बहुत ही अच्छा टेस्ट बनने के लिए आधा नींबू का जूस और नमक डाल देंगे स्वादानुसार। नमक आप चाहे पहले भी डाल सकते हैं या बाद में डाल सकते हैं। सारी चीज़ें अच्छे से मिल गई है, इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। ये सब्जी आप चाहे तो ऐसे भी इसे खा सकते हैं, लेकिन हम भरवा शिमला मिर्च बना रहे हैं तो इसे हम भर कर बनाएंगे। इसमें हमने धनिया डाल दिया है और इसको हम प्लेट में निकाल लेते हैं। इसे चाहे हल्का सा ठंडा करके तब इसको शिमला मिर्च के अंदर डालें या गर्मा गर्म चम्मच से उठाएं और सीधे शिमला मिर्च के अंदर इसे दबा दबा करके डाल दें। स्टफिंग अच्छे से डालना है ताकि ये सब्जी एकदम बढ़िया सी भरी भरी सी बने। शिमला मिर्च का पेट एकदम टनाटन फुल कर दीजिए दबा दबा करके, इसमें बिल्कुल भी जगह नहीं होनी चाहिए। शिमला मिर्च को पहले खिला पिला कर टनाटन कीजिए और फिर इसे गर्मा गर्म तेल में डाल दीजिए। आप जो भी तेल खाना पसंद करते हो वो डाल सकते हैं। मैंने मूंगफली का तेल यूज किया है तो इसे अलट पलट कर हल्का सा सुनहरा होने तक, यानी कि शिमला मिर्च बाहर से सॉफ्ट हो जाए और हल्की सी सुनहरी हो जाए तब तक इसे हमें अलट पलट कर अलट पलट कर भूनते ही रहना है। तो इसे ढके खोलें अल्टे पलटे, फिर ढके खोलें अल्टे पलटे। इस बात का ध्यान रखना है कि गैस का फ्लेम एकदम लो रहे, नहीं तो ये एक तरफ स्वाहा हो जाएगी और ये अच्छे से पकेगी नहीं। तो इसे हमने एकदम लो फ्लेम पर अलट पलट कर हल्का सा सुनहरा कर लिया। शिमला मिर्च देखिए एकदम सॉफ्ट हो गई और सुनहरी सी हो गई है। इसे हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। इसे चाहे बीच से कट कर दें या इसे आप ऐसे ही सर्व करें। तो आप भी इस तरीके से ये भरवा शिमला मिर्च की सब्जी बना सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप एक बार इस तरीके से शिमला मिर्च की भरवा सब्जी बनाएंगे ना तो आप बार बार ऐसे ही भरवा सब्जी बनाना चाहेंगे। दोस्तों अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। मिलता है एक नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।